IndusInd Bank निजी क्षेत्र के ऋणदाता ने दिसंबर वित्त वर्ष 2023 को समाप्त तिमाही के लिए एक हज़ार नौ सौ उनसठ करोड़ रुपये के स्टैंडअलोन लाभ में अड़सठ दशमलव सात प्रतिशत की सालाना वृद्धि दर्ज की है, क्योंकि प्रावधान और आकस्मिकता तिमाही के लिए 36 परसेंट यॉय से एक हज़ार पैंसठ करोड़ रुपये तक गिर गई। विश्लेषकों की उम्मीदों को पूरा करते हुए शुद्ध ब्याज आय तिमाही के लिए 18.5 परसेंट यॉय बढ़कर चार हज़ार चार सौ पचानवे दशमलव तीन करोड़ रुपये हो गई। सकल गैर निष्पादित परिसंपत्तियों में पाँच बीपीएस कोक से दो दशमलव शून्य छः प्रतिशत और शुद्ध एनपीए में एक बीपी की वृद्धि के साथ तिमाही के लिए शून्य दशमलव छः दो प्रतिशत तक स्थिर रही। Alok Industries कंपनी ने दिसंबर वित्त वर्ष 2023 को समाप्त तिमाही के लिए 250 करोड़ रुपये का समेकित घाटा पोस्ट किया, जबकि पिछले साल इसी अवधि में शून्य दशमलव शून्य नौ करोड़ रुपये का घाटा हुआ था। तिमाही के लिए परिचालन से समेकित राजस्व एक हज़ार सात सौ पाँच दशमलव सात करोड़ रुपये रहा, जो पिछले वर्ष की इसी अवधि में दो हज़ार एक सौ उनतीस दशमलव छः करोड़ रुपये था। गोवा कार्बन कंपनी ने स्वस्थ टॉपलाइन और परिचालन प्रदर्शन द्वारा संचालित उच्च इनपुट लागत के बावजूद दिसंबर वित्त वर्ष 2023 को समाप्त तिमाही में 25.6 करोड़ रुपये के मुनाफे में सत्तावन प्रतिशत की भारी वृद्धि दर्ज की। तिमाही के लिए परिचालन से राजस्व 93 परसेंट यॉय बढ़कर चार सौ सोलह दशमलव सात छः करोड़ रुपये हो गया। उग्रो कैपिटल कंपनी ने दिसंबर वित्त वर्ष 2023 को समाप्त तिमाही में 5000 करोड़ रुपये के यूएम को पार कर लिया है, जो कि क्यू तीन एफ वाई दो दो में दो हज़ार पाँच सौ नवासी करोड़ रुपये की तुलना में सत्तानवे प्रतिशत अधिक है। दिसंबर एफ वाई तेईस तिमाही के लिए तिमाही सकल ऋण उत्पत्ति क्यू तीन एफ वाई दो दो में एक हज़ार तिरपन करोड़ रुपये की तुलना में अठहत्तर प्रतिशत अधिक एक हज़ार आठ सौ चौहत्तर करोड़ रुपये थी। वेदांता कॉर्पोरेट दिवाला समाधान प्रक्रिया के तहत मीनाक्षी एनर्जी के अधिग्रहण के लिए कंपनी को सफल बोलीदाता घोषित किया गया है। उसके बाद निदेशक मंडल ने एक हज़ार चार सौ चालीस करोड़ रुपये के उक्त अधिग्रहण को मंजूरी दी। मीनाक्षी एनर्जी आंध्र प्रदेश के नेल्लौर में एक हज़ार मेगावाट का कोयला आधारित बिजली संयंत्र है। अधिग्रहण वित्त वर्ष 2024 में पूरा होने का अनुमान है। Aurobindo Pharma United States Food and Drug Administration S F D A ने 9 जनवरी से 18 जनवरी 2023 के दौरान तेलंगाना के जादचेरला में कंपनी की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी एपीएल हेल्थ केयर की यूनिट और तीन का निरीक्षण किया। अमेरिकी स्वास्थ्य नियामक ने एक जारी किया फॉर्म चार सौ तिरासी दो अवलोकनों के साथ। अवलोकन प्रकृति में प्रक्रियात्मक हैं।